असलाम अलेकूम आज हमने बनाया धोसा जो कि बहुत ही सिंपल और आसाम तरीके से बना है तो चलिए हम बनाते हैं धोसा बनाने से पहले हमारे चैनल को अब लाइक करिए शिब्सक्राइब करिए तो यह रहा धोसे का बेटर इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद में थोड़ा साम तेल डालेंगे तब उपर तेवा पर तेल डालने के बाद हम इसको पूच लेंगे अच्छे से पूचने के बाद हम इस पर पानी डालेंगे पानी डालने के बाद इसको हम अच्छे से पूच लेंगे कपड़े से पूछने के बाद हम इस पर धोसे का बेटर डालेंगे और दाने के बाद इसको हम अच्छे से फैला लेंगे फैलाने के बाद हम इस पर थोड़ा सा तेल डालेंगे तेल डालने के बाद हम इस पर सबजी डालेंगे इसके भी अच्छे से फैला लेंगे फैलाने के बाद इसको हम फोल्ड करेंगे देखिए अच्छे से फोल्ड हो गया है इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे फिर से हम पानी डालेंगे अच्छे से पोच लेंगे तवे को अच्छे के बाद फिर से हम बेटर डालेंगे ड्योसे का अच्छे से इस पर हम तेल डालेंगे फिर से हम सब्जी डालेंगे फोल करके इसको भी निकाल लेते हैं बलेट में ऐसे हम सारे ढोसे बना कर त्यार कर लेंगे बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना यह ढोसा तो आप भी अपने घर में ऐसे बना सकते हैं सिंपल तरी हorfote आप लोग हमारे चैनल को प्लीज लाइक किजिये सबस्क्राइब किजिये थो चले कि हम अप्षर्ब कर लेते हैं कितना अच्छा बना है कितना अच्छा जार आया है फ Об लोग प्लीज हमारे चैनल को सपोर्ट किजिये और तूर वीडिके के लिए थाइंक यू सुकुरिया